इस देश के निर्माण में हमने कुछ गंभीर गलतियां की हैं। जब मैं कहा रहा हूँ गंभीर गलतियां। देखिए एक एक गंटंत्र के रूप में हमारा जन्म 47 में हुआ, 75 साल पहले। तब जो एक उप महाद्वीब था। उसे या तो अज्यानता के कारण, या जान बूच कर, हमें नहीं पता कैसे, मैं उस समय के लोगों पर अपनी राय नहीं बनाना चाहता। पर हमने उप महाद्वीब को एक द्वीब बना दिया। अभी इस देश में आप व्यापार या तो समुद्र के रास्ते कर सकते हैं, या तो हवाई मार्क से। कोई सडके नहीं है, कोई रेलवे नहीं है, कोई पाइप लाइने नहीं है, जो हमारे लिए तेल, गैस या कुछ भी ला सकें, क्योंकि हम एक द्वीब हैं। जो एकुप महाद्वीब था, उसे हमने एक द्वीब बना दिया। ये एक तराजदी है, जिसे आप सुधार नहीं सकते, कम से कम अभी तो नहीं। तो हमें बहुत प्रगती शील बनना होगा। सौभाग्य से हमारे लिए Information Technology का जमाना आया, जिसके लिए किसी रोड या रेलवे या पाइपलाइन की जरूरत नहीं होती। ये बस हवा में होता है। असल में इसकी बदौलत ही हम अच्छा कर पा रहे हैं। हेलो। नहीं तो, आप देखिए कि हर चीज जो समुद्र से आना होता है, कोई भी चीज जिसका वजन 10 टन से ज्यादा है, उसे समुद्र के रास्ते आना होता है। आप उसे रोड या सड़क के रास्ते नहीं ला सकते। बिलकुल नहीं। वो देख जो हजारों सालों से इन रास्तों से व्यापार करता रहा था, हमने सब कुछ बंद करके एकुप महाद्वीब को द्वीब बना दिया। अब क्या कहा जाए। खेर, अब चुकि इस तरह की चीज़ें अतीत में की जा चुकी हैं, तो आज जो हम दुनिया में बना रहे हैं, उसके लिए हमें बिलकुल नई सोच की जरुरत होगी। अब, ये बहुत महत्वपून है। अगले 10-15 सालों में हम किस तरह का देश बनाना चाहते हैं? ये बहुत-बहुत महत्वपून है। अगर हम एक ऐसे देश में रहना चाहते हैं, जिस पर हमें गर्व हो, तो हमें सही चीज़ें करनी होगी। झालेफा हुआ सुष्पट